सिगरेट शराब शरीर के लिए हानिकारक है। इससे कैंसर हो सकता है। सिगरेट स्मूकिंग और अल्कोहल कंजंप्शन और इंजूरियस तो हेल्थ। इट कॉज़स कैंसर। कर दो प्रूल ऐस्मूस कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 जब दिखाई दे रहा है पूछ क्यों रहा है तुछ क्यों रहा है तुछ यह लिखी है अरुनाचल से लक्षमी नर्सिंग स्वामी का प्रसाद लेकर आया हूँ लीजिए यह बताईए पंडिजी लक्षमी दाराण जी का बंदिर अरुनाचल कब शिफ्ट हो गया ओओ पंडिजी हां बेटी मेरे बेटे को ऊपर चिपकली गिर गए थी कुछ कीजिए आपका बेटा सेफ जून में आ जाएगा और आप लक्षमी नरायन जोन में पंडिजी बेटी तुम्हे काम करो इसे जल्दी से ले जाओ वरना कहीं यही मुझे श्राप ना देदे पंडिजी यह प्रसाद मंदिर का या घर में बनाया है इक शिफ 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 क्या मा अब तेरा चेहरा चमक रहा है मेरे सोना बेटा पंडिजी आपके दी हुव विभूती लगाते उसका चेहरा चमक गया तुमने विभूती लगा यह मुल्तानी में बस किजिए पंडिजी मैं नहीं जानती कि आप क्या करेंगे बस मेरे बेटे की शादी जल्दी होनी हाँ क्यों नहीं आएगा देखिये फोन बज रहा है मेरा नहीं आपका बज रहा है हालो हाँ ओके ठीक है ठीक है मेरे वाट्सअप नंबर पे उस लड़की की फोटो भीजो है थैंक यू कौन था जी मेरे बैंक में जो रमेश जी काम करते हैं उन्हें अपने बेटे की किसी को दिखाया होगा उन्हें पसंद आगया बेटा अब मिलने के लिए आना चाहते हैं हाँ हाँ है साई बाबा है नमस्कार टेड़े पंडित जी अपने अभी के लिए रिष्टा खुझ जलकर आ रहा है यह तो गया अब जल्दी सुन से बात करके रिष्टा तैय कर पंडी जी अब हमें क्या करना होगा आपके बेटे की कुंडली के अनुसार इस घर में ही मैच खेलने से फिक्स होगा मेरे लिए रिष्टा पंडी जी आज तक आपके ना तो मंतर समझ में आए और नहीं आपकी गोल बात मतलब रिष्टे के लिए आप वहां नहीं लड़की से काफ़ी पिलाती है यह लड़का कफ़ी पिलाईगा क्या जो भी हो रिष्टे के लिए आपका हमारे घर के या आपको अजीव से लगता है फैसे नहीं है लेकिन बेटे की कुंडिली के कि हिसाब से पंडीत जी ने ऐसा लोल्झा यह जल्दी हो जाएगी अड़ अभी का मामा है लेकिन मामा का प्लोस फ्रेंड से भी बढ़कर है मतलब राम और लक्षमन की तरह है अरे नहीं नहीं हनुमान जी की पूच की तरह है नहीं नो शादी करना ही पेकार है जिक रूट गया अभी और कितनी देर लगाएगा सब बेट कर रहे हैं जाओ ममा मैं नही अंटी वाश्रूम कहा है यहीं सामने है बेटा मैं भी जाती हूं अंटी एक्षिली मैं आपसे एक बात कहना चाहता था आपने इस पर ध्यान दिया एक पूजा तो दूसरी अर्चना आपके माता पिता रोज मंदिर जाते है ना थोला सोचिए अगर आपका भाई होता तो नाम परसाद और एक और बहन होती तो उसका नाम आरती रखते ना हम फिर तो सारी पूजा सामगरी हमारे घर में मिलती है यूरा सो फनी कहा ना मामा आ रहा हूं अगर उनसे इतना बिंतजार ने हो रहा तो उनसे कह दो मेरे रूम में आ जाए यहीं देख लेंगे लड़की को आप अगे तो यहीं देख लो ना इस लड़की को सॉरी तो तुमने फोटो भी नहीं देखी पूजा ओ शिट अभी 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 शेक फूल डीटेल्स पता लगा लें स्कूल में पड़ा था वो स्कार 2009 नो वेट में बी 2010 इंटर स्कूल फुटबॉल टोर्नमेंट में गोल रोकते हुई गोल फ्रेम से टकरा गयते हैं ना जीप कट, टू स्टिचिस, मैन अफ दे मैच भी वादबॉल इतना परफिक कैसे जानती हो क्योंकि मैंने भी जॉंसन ग्रामर हाइ स्कूल से ही पड़ाई की जॉंसन ग्रामर हाइ स्कूल तब मैं थोड़ी अलग थी याद करो कि तु याद भी नहीं आएगा सोड़ा क्लास वाले चश्मे पहनती थी ताथ हमें ब्रस लगाती थी बिसिकली तुम पेरंट्स के रूल्स तो चानती हो ना लड़की 25 यर्स की होते ही शादी की चिंदा दिनके तीन-चार रिष्ते आते हैं मैं तो तंग आ गई हूं फोटोस देख देखके और अचानक एक दिन तुम्हारी फोटो सामने आई तुरंट हां कह दी हां आई मीन मिलने के लिए ओके दीदी सब नीचे आपका वेट कर रहे है मेरे अभी को पुला बहुत ही पसंद है तुम्हें भी पसंद है ना फूजा को और क्या-क्या पसंद है सोना पसंद है ओफिस के लिए छुट्टी मारना पसंद है और हां सबसे जादा सेकेंड शोज देखना पसंद है अच्छी आद दोते हैं कर दोते हैं कर दोते हैं हलो नीन नहीं आरे क्या तुम्हें आ तो रही है लेकिन जागने के लिए बेस्ट रीजन है मेरे पास अच्छा और क्या है वो बताती हूं पर किसी को बताना मत ओके और देखो मुझे जज्बी मत करना नहीं करूंगा बताओ अच्छी होनी चाहिए या फिर नहीं होनी चाहिए ऐसे समझ नहीं आय तो क्या है कुछ नहीं कुछ नहीं देख रही हूं वैसे ही हो या बदल गए हो सो वाट दो थिंग समझ नहीं आ रहा हम सीन सीम बद डिफरेंट पहली तुम बहुत बाते किया करते थे वक्त के साथ साथ सब बदल जाते है ना पुझा सब कुछ अभी केरियों सी ऐसे रहोगे तो अच्छे लगोगे यह कि तुमसे कुछ कहूंगी एक ही बार कहूंगी बताने के बाद तुम भाव मत खाना कि अभी कि अभी कि तुम मेरे हस्बंड होते तो कैसा होता अब बस अब कभी इसके बारे में बात नहीं करेंगे ओके ड़न ओके अभी पुझा मुझे तुमसे कुछ कहना है तुम इस ट्रेस में बहुत संदर लग रही हो थैंक यू मुझे लगा था तुम नोटिस भी नहीं करोगे दीदी माने फोन किया था बाई तो चलू ना में हाँ आई थेंक यू आफ तो गो बहुत लेट हो गया ना चलू दुबारा मिलने के लिए पूछना चाहिए था ना कब मिले ये भी नहीं बोला उसने वह फोन तो करेंगा ना मुझे तो तुम्ही वह बहुत पसंद आया ना हाँ लड़की अच्छे से बात कर रही थी ना से लड़की अगर कुच भी बात कर एंट अच्छे लगता है अ दीदी और जीजा जी तेरे लिए कितना परिशान होते मालूम है, कोई तो फैसला कर, बार बार उससे मिलो, एक दूसरे को पहले समझो, फिर तुस शादी कर, अब तो तुम अपना एक प्रशन बदल लो, दीदी, लंच पढ़ ले जाएगा, पिकड़ने भी आएगा, और डेट पर भी ले जाएगा, मतलब शादी कनफॉर्म दीदी, रहे ना, रहे ना, खुद के हम रहे ना, होने लगे हैं हम तेरे, लागे ना, लागे ना, जी आम, लागे ना, एक पल लब बिन तेरे, नैनों में मेरे अप्स है तेरा, देखूं मैं खाब तेरे, नीदों से मुझे को जगाता है तो ही, छाया सुरूर है, जब मैं देखूं तुझको सामने नजर जाहे ना, हट ना, पाया नसीब से तुझको मैंने प्यार तेरा न खोना, प्यार का मौसम, खुशनु मारम, सांसों की सरगम, है तुझसे ही जानम, रंग दे अपने रंग में मुझको रंग ना ये उत्ये, तेरी सिवाना, अब तु मुझ पे छड़े रंग दो जा कोई, इलम है हुए है हसी, शामिल इन में तुम जो हो, बिल गई है हर खुशी, इसकी वज़ा तुम ही तो हो, सीने से लग जरा, धड़करे सुन जरा, इन में है नाम तेरा, तुझ में है जगना, तुझ में है सोना, मुझ को तो बस तिरा है होना, इतना इतना प्यार मैं इतना करता हूँ मैं तुझे, जितना जितना प्यार तु जितना करती है तु मुझे, तुझे ही देखू, तुझे ही सौचू, होया रहूं मैं तुझ मैं, तुझे ही चाहू, तुझे ही पाऊ, मांगू मैं ये दुआ, सांसों से ज्यादा तुझे को चाहू, जीवन मेरा तुझे से, तुझ में ही रहना, तुझ में ही बहना, तुझ में ही जीना, यार का मौसम, खुश नूमा आलम, सांसों की सरगम, है ये सब तुझे से सनम, रंग दे अपने रंग में मुझको, रंग ना ये कुत्रे, तेरे सिवाना, अब तो मुझ पे, चड़ना रंग दूजा कोई लड़ू ले लो बेटी, क्यों बेटा, लगता है इंटर्वीव बहुत अच्छा गया है, हाई, आओ बेटा बैठो, इंटर्वीव के बारे में तो पता नहीं संदी जी, अभी इस महीने के 225 को अच्छा मोरत है, तुम्ही बताओ तुम्हें कौन सी तारिक सूट करेगी, हम प्लान कर लेंगे, क्यों संदी जीए, एकदम सही, फिक्स करने से पहले एक बार, पूजा से बात करना चाहता हूं, ओम साहिराम, ओम साहिराम, ओम साहिराम, सब ठीक है ना भी, पूजा, बिफोर वी फिक्स अल थेंक्स, मुझे तुम्हें कुछ बताना है, क्या है बोलो, मैं एक लड़की को बहुत पसंद करता था, प्यार करता था, चंदरगानता, जंदरगानता, जंदरगानता, अटिस जंदी कांथा है जंदे कांथा जंदी कांथा विल भीन दंदestonden बहुत हो गया मॉम आपकी जित के लिए अब मुझे फोटो शूट करना पड़ रहा है ऐसा मत कहें पता है कितने प्यारी लग रही है तो कई दिनों से मैं ये सोच रही थी कि तुझे तेरी नानी की तरह तैयार करके फोटो लूगा बस सिफ दो फोटो प्लीज, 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 वाह ! क्या इमोशन है mom recipe didalaug delivery देखो, आपका oscar यही कई होगा मजां कोड़ाई है आप मुझे अपने मॉम की तरह रेडी करेंगी, तो मैं आपकी मॉम जैसी बात करूऊ यो? कुछ नहीं खीचे जिए थेंक्यू, थेंक्यू, थेंक्यू वैसे ही, शाधी के बारे में कुछ शाधी, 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 शाधी कि जिन्देगी कैसी होगी ये सोचती हुए ओनलाइन गुलाब जामून और करके बिचारा कब से इंतजार कर रहा है रुख जो हम दोनों मिलकर तुम्हें बताएंगे हाँ बताएगा जाएए ऐसे ही कहती रहो कोई आकर उस गुलाब जामून को छोड़ का तुमसे शादी कर कर लेगा क्या हां कर लेगा कर लेगा मां उन्हें दे दिया है क्यों आ भी गया ती जल्दी करने के लिए हां हेलो है कहां जा रहे हो तुम्हें क्या लगा मेरा डाटना हो गया फ्रस्ट्रेशन अभी बालेंस है इस वक्त फोन करने के लिए इस पर है है कर के हसने के लिए त कोई एक काम बताओ थी अभी तक करे अलोगी हैं काम कोई आप आप जाओ अभी तक खड़ें आपने चला गया चंद्रकांता को अभी क्या चाहिए पैसे नया मोबाइल या और एक हॉलिडे ट्रिप की टिकेट यह क्या है शादी अलग है मॉम और यह मेरी लाइफ है मुझे मेरी लाइफ से दूर मत करो मुझे ऐसे ही जीने दो इस तरह के बकवास लॉजिक तेरे दिमाग में आते कहां से वह कॉफी शॉप यही है आखिर क्यूं आया हूं मैं यहां मुझे देखेगी तो पता नहीं कैसे रियाट करेगी अच्छा रहेगा मैं क्याप लगा लेता हूं हृइट है लोगा हृइट है हृइट यार में सच कह रहू हृँ आखिर कि ने अधिर विश्वांस कद्या मैं जोटनी को शाना हृँ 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 कार मिलेगी, बाइक मिलेगी, लेलो, तुम यहां पर क्या कर रहे हो, यहां कूपन्स बेचता हूँ, मतलब कामकाद तो करना चाहिए ना, वैसे बहुत ही घटिया आक्टिंगे तुम्हारी बुरी तरह पकड़े गए हो, रात को क्या लगाई, इस्टायल है तेरी, टकले हो, वो इंग्लिश मुवीज में हीरो को कोई ना पहचाने इसलिए पहनते है ना, इसलिए बैना भी पहन लिया, पर क्या आप लगाने के बाद भी उपता चल जाता है ना, कि वो हीरो है, और हाल के अंदर बगल वाले को पता नहीं चलता क्या, तो, सिनेमेटिक चीज़ों को इ अधिया नहीं और गॉड़, आम सॉरी, यह कौन से सॉरी है, यह सॉरी यह वो सॉरी यह सॉरी नहीं है, इस बार वाला सॉरी वो सॉरी होगा, सॉरी? सॉरी, हलो, शर्म नहीं आथी तुझे, फोन करके परिशान कर रही है, टाइम पर आना चाहिए था, स्टूपड कहीं कि, मुझे काम है, मैं जा रहा हूँ, मेरी भी तो सुनो, और तू जल्दी से यहां पर आ, मतलब साउधान कर रहा था, उसकी ज़रूयत तुम्हें है, मै इसलिए ही बठाया है, ठीक है, बताओ, तुम्हें कैसे पता था, कि मैं इस वर्ट यहीं पर आऊँगी, एक फ्लेश कट, कॉफी शॉप में मिलना है, साड़े साथ बजे, अच्छा, ऐसा क्या, ताइम अ प्लेस तो ठीक है, पर तुम्हें कैसे पता कि यही कॉफी शॉप ह वो तो मैंने फोन पे नहीं कहा था एक और फ्लैश कर दो दस मिनिट ही लगेंगे पर तीन बार क्यों दिखाया रजिस्टर होना चाहिए ना माइन में आपके घर से दस मिनट की रेडियस में सिर्फ यही एक कॉफी शॉप है या बात है कहावत है कहाने के लिए पकॉड़े न यह रुको रुको जानते तुम कैसे बता रहे हो मेरा ना मोकेश है मैं एक साल पहले दारू पीता था लड़की से बात करते बद स्पाक और ग्लो होना चाहिए दुबारे शुरू करो तिखाता हूं मेरा नाम अभी है मैं चुबिसल्का हूं इससे ज्यादा चानकर मैं क्या अगर थर्स्डे के बाद फ्राइड आया तो दुबारह मिलते है अब जा कैसी लड़की है वह मुझे भी आशे लगता है मामा कैसी लड़की है मामा वो एः वो तो मैं पूछ रहा हूं कैसी लड़की है वह पागल गै का मामा वह लड़की इंट्रेस्टिंग है मामा यह बताओ कोई मिलते ही डाटता है क्या आजगल की लड़किया ऐसे ही होती है उल्टे सीधे वीडियो देखती रहती है उसके बाद दिमाग होलो तो कुछ भी नहीं होता इसलिए कहता हूं जब भी लड़कियों से मिलो तो दिमा लड़की की आखे बोलाने उसे बूल जा मामा आपको आखिर तेरी प्रॉब्लम क्या मामा की बास सुले ना मामा बोलो मामा मैं सुनूंगा देख ऐसे लोगों से हमेशा दूर रहना ही अच्छा होता है कुछ लड़कियों को देखकर आरती उतारने का मन करता है वही कुछ लड़कियों की वजय से कई यूद हो चुके है और इनकी ही वजय से भुकम और सुनामी आजाती है वांजे मामा उस लड़की से दोबारा मिलने का मन कर रहा है डाट खाने का मन कर रहा है मामा एब बगवान तु मुझे घृष्टा मतिला मामा ऐसा नहीं है मामा मजे उस लड़के ने का वो मुझे मिलेगी छोड़ना लगता है तुई दवाके मुझे मार देगा ना छोड़ दे फ्लीज किसे ने देखा तो नहीं ना तरस हो गया यार यह आपकी कार है मैं देख नहीं पाया जी सॉरी यह सॉरी कौन सा सॉरी है रियली सॉरी जी अरे सुनिये आपकी कार तो कोई और ले जा रहा है मैंने कहा कि वो मेरी कार है तो फिर मैंने आपको सॉरी क्यों बोला यह खुद से पूछ ठीक है मुझे जाना है बाय सुनिये आपने कहा था फिर मिलेंगे मिले तो है ना तो मैं डॉप कर देता हूं मैं चल रही है मैं कमपनी देदूगा ओके स्टाट करो किया बात कुछ और करनी होती है कहते कुछ और है इधर उधर की बाति करते हैं वही बोलो ना अपका बोऑफेंड है क्या इतनी खुश रहती हुं इसका मतलब है कि कोई नहीं है आपका नाम क्या है नाम जानकर क्या करोगे कल तुम्हारे उने वाले बच्चों का नाम रखोगे मतलब आपको बुलाने के लिए आपका नाम तो पता होना चाहिए ना तुम्हें जो बुलाना है बुलाओ मैं सुन लोंगी और हाजर हो जाओंगी मतलब आपके अंतर्यामी हो बहुत बेकार जोग था अब आगे बढ़ो तो आपका फोन नंबर मतलब किसी भी नंबर पर कॉल करूंगा तो आपसे बात नहीं होगी ना होश्यार बनता है 903-23443 लास्ट नंबर मिसिंग है गेस कर लो वेर देज़ विल देज़ वे यार मेरी कैप आ गई आपने कहता चल कर जाएंगे अब तक चल ही तो रही थी अब अपनी बाइट तक जाने के लिए आटो बुलाओं बिल्कुल सही कहा चलो आटो अब लुक्षायओं लुक्षायओं कर निए लुए जाए कर रहे रहे हैं? और देवी है और रहे हैं खुश्किसमत हूं बहुत खुश्किसमत हो अभी पेट्रोल पंप ही जा रहे थी बैए क्या हुआ फोन काट दिया उसने अब तू समझा तू नहीं बनने बाला वो भला पेट्रोल पंपर क्यों है मामा यह तू उसरी से पूछ ले मेरे से मत बुच तू है क्या हुआ कुछ नहीं बस फोन नंबर मिलेगा यह नहीं ट्राइ कर रहा था किती दीर से ट्राइ नहीं तुम वान आवर से ट्राइ कर रहे हो हाँ स्वीट तूमें सच में कुई काम धनना रही है ठीके बताओ फोन क्यूं किया वह बस आप ठीक से घर पहुंची है यह जानने के लिए क्या करेगा जानकर मेरी विकीपीडिया में लिखेगा क्या तुरे कभी अपने मॉम डाड के बारे में इतना सोचा है मैं लड़की हूँ इसली इतना सोच रहा है क्या इस ओके सो स्वीट मामा अभी उसने डाटा या तारीफ की एकोर्डिंग तूर्दा गल्स साइक्लोजी इस नमर 92 अरे बस करो क्यों नहीं रखता हूँ मेरे माबाप का बहुत अच्छे दिहान रखता हूँ जानता है क्या पी यो और जी बेटा हो तो तुम्हारी तरह इतना परस्नली क्यू ले लिया इसने बोलो फिर से कब मिले अ किसली है वो फोन नमबर पता कर लिया ना अब आपके बारे महर चानने के लिए ओके आज फ्राइड़ी है ना हाँ आज फ्राइडे ही है ज़ अब करूंगी प्लीज मेसेज करने के लिए कहा मामा मुझे ऐसा काया क्या तो बोल मेरे लिए कमाइन लेकर आए मामा आपको जालक चड़ गई है आप सोजा और एक बार सोच कर देख सकती है ना मेरे लिए मॉम जब सोचना ही बेकार है तो किसी के लिए भी सुनू क्या फर्क पड आपको जो समझाएगी 25 साल पहले मैं 25 साल की हुई थी मैं तुसे दुगनी उमर की हूँ तू अभी तक 25 साल की नहीं हुई ना तो इसे समझा अगर इसने मूग खोला ना मॉम तो चपलों से पिटेगी तू एसे नहीं मानने वाली तुझ अभी बताती हूं काट रही हूं क अगर मेरे पांच किनने तक तू शादी क्लिए राजी नहीं हुई ना तो मैं अपनी नस काट लूँगी मॉम इतनी तकलीफ क्यों मैं गिनती हूं मेरे लिए गिनोगी हां सच में गिनो वन टू त्री फॉर फाइव काट ये शादी करने में जलबासी नहीं है गिंडे में मा की जान है ठीक है रेडी वान एसे क्यों कर रहे है तु छुप रहे है थ्री फॉर फाइव काटो बेटी अपने लिए नासी मेरे लिए तो कर ले मॉम आपको चाहिए तो आपके लिए दिन में दो बार प्रश कर लोगी शादी मुझसे नहीं होगी मेरी बात नहीं मानेग यह लड़की कितने ही जिद्धी है थैंक यू तुम्हारे लिए एकदम परफेक्ट है पढ़ लो यह तो मैं पढ़ चुकी हूँ क्या अभी मैंने ही आई तो ट्रक के नीजे जानते नहीं कि सोच रहे थे अगर मुझे थोड़ी सी देर और हो जाती ना तो ट्रक ड्राइवर को जेल हो जाती अभी अभी तुमने कहां मिलते हैं कब कहां यह नहीं बताया फोन नहीं क्या समझू एक तो मैं पागल दूसरा म अभी जो हो रही हैं आइस्क्रीम खाओगे क्या ठंडे हो जाओगे रुक रुको भया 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 आइसक्रीम क्या हुआ पहले तो बॉइफ्रिंड की तरह चल ला रहे थे डरने के लिए बॉइफ्रिंड होने की ज़रूरत नहीं है हां हां अभी डर गए थे कहोगे पिर थोड़ा अलर्ट था कहोगे उसके बाद कहोगे इस सब तुम्हारे लिए ही तो किया है ना ना मुझे नहीं चा कौन है मैं हूँ मैं मतलब कौन बेटा ये आप बताये वो मेरी फ्रेंड यह क्यों बताया वो मेरी मा तुम्हारी मुझे नहीं जानती आंटी आप सच पे नहीं जानती क्या अभी दे कुछ नहीं बताया नहीं बताया बेटा आंटी मेरा नाम नाम मेरा नाम तुम्हारा ना मुझे बहुत भूग लगिया खाना खिलाई है ना बोलिया पापा कौन है वो अधर की वो पापा नाम भी नहीं बताया नहीं पापा बहुत भूग लगिया आंटी मुझे कुछ खाने को दीजिया पापा कल उसके साथ फिन देखने जाना है हां तो जाना पूछना क्या है लेकिन एक बात याद रखना तेरे पापा बैंक मैनेजर है खूब पैसे होंगे इसलिए दो दो पॉपकॉर्ड मत खरिद ना एक पॉपकॉर्ड एक और द्रिंक्स अगर लड़की और मांगती है तो क्यों ठीक है इंजाया अंकल पीना सेहत के लिए हानी कारक है वाय अभी अरे तेरे बाप के नाते फ्रेंड के नाते एक राय दू क्या है शादी करनी है तो ऐसी लड़की से करो पूरी लाइफ कलर फुल हो जाएगी रोज हो दी खेल्डा विटा पक्का बापन थैंक्स का का आधि? क vedere की ठादा है और खरा канी बापन थैंक् 얼마나 चरहाए यह झाली की थैंक्षी थैंक्षी ने아श्या है ओन लोगोने मुचुरो लाया सौरहं बहरे तुम उनको क्यों सपोर्ट कर रही हो उन्होंने कहा है तूम्हें भी रुलाना चाहिए ना मारा क्यों इन्होंने मुझ से कुछ नहीं का था तुम कैसे रियाक्ट करोंगे देखना चाहती थी मैं क्या हुआ मैं कै तो मैं कॉमेडियन लग रहा हूं यह लाइफ को रियालिटी शो समझ रखा है तुमने situation क्रियेट करके reaction क्याप्चर करना है तुम्हें मुझे नहीं लगा था तो मैं ऐसे react करोगे तो और कैसे react करते हैं मुझे जो पसंद हैं जिने में अपना मानता हूं उन् अब रहा हूं, आइलव यू, आइलव यू, आइलव यू, आटो, क्या हुआ, जवाब नहीं दोगी, कल दोगी, ठीक है, कहां मिले, डेसनी, जहां मिलाए वहां, फिर छे दिन के लिए वो गाया भी हो गई, समझ नहीं आया, क्या करो, लगता था हार कॉल, शैद उसी का है, फिर आगे क्या हुआ, वो आउंटी, हेलो आउंटी, वो लड़की, वो लड़की का नाम, अभी, येस आउंटी, कम इन, थो मसमी का अइस, तूम नाम नहीं सैंसे उस पगली लड़की का, अहां, चन्दरकांता, मेरी मा नहीं रखा था, चन्दरकांता, वो है क्या अटी, नहीं है, कहा हां चलीगई, अटी, पता होता तो अच्छा होता, ये क्या आँटी, आपको बिına बताया, कहां जाएगा, वो आज मिलती है, तो कल गयब हो जाती है, दुबारा कल कहां से आती है, पता नहीं, बगवान वो पागल है अंटी, दिमाग खराब कर रखा है उसने मेरा, तुमने पी है क्या, वो फ्रस्ट्रेशन में थोड़ा, कांता बाकी लड़कियों जैसी नहीं है, जल्दी समझ में नहीं आती, वही करती है जो उसे पसंद है, किसी के लिए वो नहीं बदलती, ये भी नहीं चाहती कि कोई उसके लिए बतले, पहले वो खुद के लिए है, उसके बाद दूसरे के लिए, हम अकसर सब जादातर घर में नहीं रहते हैं लेकिन घर का मतलब चार दीवारे नहीं, माता पिता मिलकर खुशी-खुशी रहने वाली जगह है, ऐसा घर मैं और कांता के पापा उसे नहीं दे पाए, हमारी भी लव मैरेज हुई थी, हमें लगा प्यार करते हैं तो शादी कर ली, कांता के पैदा होते ही हमें समझ में आया कि हम दोनों का नजरिया और सोच बहुत ही अलग हैं, छोटी-छोटी बातों पर जगड़ा करते थे, कभी कबार तो हाथ भी उड़ जाता था, डिवोर्स होने के बाद हमारे जगड़े तो रुख गये थे लेकिन उसकी वज़ा से जो नुकसान हुआ था उसे नहीं रोक पाए, जिंदगी पूरी तर से पतल चुकी थी, इसका असर कांता पे हुआ, वो इनसानों पे भरोसा नहीं करती, रिष्टों से तो बच्पन में उसका भरोसा उठकिया था, जब मन करता वो घर आती, और जब मन करता वो घर छोड़के चली जाती, अभी त उसका क्या होगा, वो जितनी भी देर घर में रह लें, लेकिन वो मेरे लिए बहुत कम है, वो आती तो ज़रूर है, लेकिन थोड़ी देर के लिए, इसलिए ये सारी फोटोस खीचकर लगाती हूँ, वो घर में हो ना हो, तब ये फोटोस देखकर खुश होती हूँ, ये बारे में ही बात करती है, I think she likes you, I don't know why, पर जब भी तुम्हारे बारे में बाते करती है, तो उसकी आखों में खुशी जलगती है, एक brightness, मुझसे एक वादा करोगे बिटा, बोलिया नाटे, फ्यूचर में तुम्हारा रिलेशन्शिप कैसा होगा ये मुझे नहीं पता, ल वो खुशी आखोगे ना? शुर आटे है मुझे तो मैं उठाता हूं तुम यहां कैसे मेरे घर गए थे क्या सब पता चल गया सफर अच्छा रहा ना चंदरकानता तुम्हारी नहीं मेरी मॉम की गलती है ओके आज ही क्यों आई हो मेरी मर्जी मेरी ट्रिप खद्म हो गई तो आगई तुम ही क्या मैं जानता हूं तुम क्यों आई हो हाँ ठीक है आज मेरा बद्ध है तो सप्राइज नहीं आई हो ना मैं सच में नहीं जानती थी पता होता तो बिलकुल नहीं आती शायद इसी को डे झाल कोंता है बेबे, फारी नाइट बेबे, नाचेगे, शाट्टु मालेंगे Friday night, बेबे, फारी नाइट बेबे, आएगा, आप तो फूल मजना Hey baby, go crazy, hey baby, yeah आज मिला है रानी मोगा, आजा कर ले संग में डैंस छोड़ दे तू लाज शरू, कर ले डैंस में रूमांस Yeah, आजा मोज तू कर ले, थोड़ी मस्ती तू कर ले ये प्यार की एज है, खुल के ब्यार तू कर ले रानी ये है लखी जैंस, कर ले इंग्लिश वाला दैंस कर ले आज मोज तू, कल है किसने देखा Friday night, baby, फारी नाइट बेबे, गो ग्रेसी, just गो ग्रेसी Friday night, baby, फारी नाइबे, फारी नाइबे, फारी नाइबे, भारी नाहिंचेंगे, शार्त मारेंगे Friday night, baby, फारी नाइबे, आएगा, आप तो खुल माजा आजा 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 अरे थोड़ी सी तु पी ले टाइम कम है जल्दी इस पल में लाइफ जी ले टली होके ना जाना ड्राइवर को फोन घूमाना मा स्माइल तु देखा कर दे तुरू हंगामा जाने जा दिल दोला तेरी जवानी है शोला पाथी का तु ले मजा जल्वे अपने तु दीखा जोर जोर से कमर हिला इंग्लिश वाला दिखा दे द्या Friday night baby party night baby go crazy just go crazy Friday night baby party night baby go boozy just go crazy Friday night baby party night baby नाचेंगे शार्ट मालेंगे Friday night baby party night baby आए का अब तो फूल मसा मुझे आंसर चाहिए शौट आंसर या लॉग आंसर अब तक तुमने कभी मुझे चाहिए चंद्रकांता न्यूज चानल शुरू कर दो मना करने के बावजू भी फूल ख्लार के लिए अब तक तक तुमने कभी मुझे अब तक तुम मुझे क्यूट लगे रिलेशन्शिप में मुझे तुम्हारे लिए बदलना होगा तुम्हें मेरे लिए बदलना होगा मैं नहीं बदलोंगी ना ही चाहती हूं कि तुम बदलो देखो सिंपली कहूं तो मैं एक सुनामी जैसी हूं कब कैसे क्यूं आती हूं मुझे खुद नहीं पता मुझे लगता है प्यार और शादी से तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए उसमें फ्रीडम ना हो तभी तुम्हें प्रॉब्लम है वो फ्रीडम मैं तुम्हें दूँगा तुम जैसे चाहो वैसे रह सकती हो हलो वे सकतना तुम्हें नुट प्रॉणी आप मिल सकती है आप मिल सकती है अभी दोक्टर मॉम दोक्टर ना जाने क्या ये हुआ ना जाने क्यूं ये हुआ रूठ होगे तुम्मे सरहा छोड़ दोगे तुम ये जहा सीखा तुमसे ही हमने जीना कैसे जीएंगे तुम्हारे बिना गय ऐसे फिर तुमके लोटे ना मन रोई मन रोई मन रोई गुजरा वो जमाना भूलेंगे हमना हसना गाना सात में तेरा दुख भी था बाटा सुख भी था बाटा हर गम में दिया है सहारा हम जब भी हारे थे दिये तुमने सहारे थे हर पल थे तुम सात में अब पल वो सुहाने याद हमें वो आते खुशियों का मन जर भूलेना अरे कहा ना मॉम बस करो वो सॉरी आंटी कोई बात नहीं बेती कांटा कांटा जनरली जब एक इनसान को परस्नल लॉस होता ए उनसे क्या कहां यह समझ नहीं आता मैंने बहुत सोचा तब समझाया कि कहना नहीं करना होगा मैं तुमसे एक वादा करता हूँ शायद तुम्हारे दुख को मिटा ना पाऊं लेकिन अगर तुम पर्मिशन दो तो उस दुख से लड़ने के लिए तुम्हारा साथ दोगा लाइफ लॉंग मुझे घर ट्रॉप कर दो के क्या भी बॉम की याद आ रही है मैं नौ बुजे तक आता हूँ डिनर पर चलेंगे नहीं अभी आल स्लीप टुड़े हम कल मिलते हैं ना सुभा मेरे आने तक फिर से गायब तो नहीं हो जाओगी दस बचे तक आजाना अभी मैं तयार रहोंगी ओके बाई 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 कांता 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 दर्वा से खरो उस दिन चंदर कांता के घर गया था कांता वह नहीं थी मुझे लगा हमेशा की तरह गई होगी कुछ दिनों में आज आएगी लेकिन नहीं आए क्या करूँ कहां डूनू समझ भी नहीं आ रहा था प्यार और शादी पर से भरोसा ही उड़ गया उस डिप्रेशन से बाहर निकलने में मुझे बहुत वक्त लग गया पूजा मेरे लाइफ में तुम्हार आने के बाद ही फिर से मुझे जीने की उमीद जागी थैंक यू पूजा इसलिए थैंक्स अभी मैं समझ गई कि तुमने ये सब क्यों बताया मुझे मैं तुम्हारे पास्ट के बारे में कुछ नहीं कर सकती पर तुम्हारा प्रेसेंट एंड फ्यूचर सब मेरा है आल अल्वेस भी देफ फो यू चाहे चो भी हो जाए टेंशर मतलो मोती भी खर जाएंगे प्रेंटी स्वर्व्य फ्रेंटी सिर्द इसल्वीड प्रेंटी संवीण हो सब्सक्राइग्व जोंगेगे वह सब्सक्यी आँओए चीव गर पहुंच तरहीं मेश्च कर देना बाय अब के बाय अब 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 नहीं नहीं अब श्राइब अब आ पश्राइब अब अब एड़ आ आई कि मुः जाए रहाए है को डिजए है आयोजए है citizen कि अ किम क्छित कि मुः खी प прошл Magic आ कि कि मुः उन्हों, तक है प्रड़ प्रफ दुड़ सबसित को अपने हूए प्रफ दो आप जागा है प्दोली फिल्टेस प्टेस तव्याद कर दो के मैं और प्रूंड रूंड अजयों यह भंग अब कब तक अपना थोबडा एसे बनाय रखोगे यह कैसा रियाक्शन है मुझे लगा में तने दिनों बाद आई हूँ तो तुम हवा में उच्छल उच्छल कर गुलाडिया मारने लगोगे यह लगा था कि मुझे तरह तरह के भाचा में गाली देते हुचलाओगे अब ही चिला रहा हूँ लेकिन अंदर से यह फिलिंग भाहर नहीं दिखा सकता क्या का सही पागल हो गए हो क्या तुम हाल जाल क्यों पूछ रहे हो पता नहीं मैसे ही तुम अचानक आगई वैसे अभी आम सो सौरी बिना बताए जाने के लिए फोन पर बात ना करने के लिए कीज अई जानते हो ना टाइम खराब जल रहा था क्या कुछ नहीं आरे वह सारी बाते चोड़ों ना दर असल मुझे तुम्से बहुत-बहुत ज़रूरी बात करनी है मेरे आचानक आने की वज़े से तुम्हारा दिमाग नहीं काम कर रहा ठीके घर चल कर लंच करते होई बात करते हैं चलो घर? तुम नहीं, बिल्कुल नहीं वो क्यों? वो माने मननत माने कोई मननत मांगी है घर में सिर्फ मुझे रहना है मैं अकेला ही रह सकता हूँ तुम? वो भी अकेले? कल रात की तरहा? वो आज से शुरू है वो क्या है ना मैं आजकल थोड़ा इसलिए मुझे अकेले ही रहना पड़ता है ये कैसी मननत है? बड़ी बेकार की मननत है हाँ, सच में बेकार की मननत है मुझे अकेले कोई रहना है ना तो फिर मुझे समझ आ गया बार बार तुम यह अकेले अकेले मत को और कितने दिन चलेगा यह सब वो यह कोई चार पांस दिन मुझे मीरा के घर ड्रॉप कर दोगे चलो थांक्यू चलो जिन्दगी में कभी भी किसी ने ऐसी सिच्वेशन फेस नहीं कियोगी कि समझना है कैसे रियाइक करना है ऐसी किसीने फेस नहीं किया होगा वैसे तुझे के हो क्या गया है जिसने तेरे चेहरे के हवाईय उडा रखी है कांता आ गई कांतम यह कौन सी बीमारी है चंद्रकांता यार ऐसी सिच्वेशन के बारे में बोल रहा हूं अ अ अ धुवाई निकलता अंदर से अरे भांजे बोतल गिरी आवाज आई वो ठीक है सिग्रेट पिय बांजे तेरे माबाब है यार मतलग अब शादी से इंकार कर देगा क्या तू जिंदीगी पर ऐसा ही रहेगा और पूजा को ठुकरा कर शादी कांता से करेगा अगर तू ऐसा करेगा ना तो इसकी फैमिली को लोग तेरे पापा और मुझे चप्छल से मारेंगे अभी अभ और विस्तोला सोना मैं तो उसे बहु मानकर फूजा को देकर आ रही हूँ क्यों रहे तेरी मा इतना नाटक कर रही है और तेरे चेरे पे इतना भी एक्सप्रेशन नहीं है ऐसा कुछ नहीं हो अप में चुपोचोर साधी चैनातियर पूजा के की आप संसे के आपको बता है कि तुम दोनों के शादी होने वाली है। पता चलेगा तो आमना सामना हो मा बार शृद सक्क्ती है। यह बता अभी तूजे क्या करना है पता है नहीं आपको पता इसे क्या करना है मुझे नहीं पता कुछ तो बोलो मामा जब बाप बेटे को नहीं पता तो मुझे क्या पता होगा अब नहीं पता था तो सवाल क्यों कि यह इतने आप कर रहे थो मैंने भी कर लिए ओ हो माम लागर बढ़ है आप कर दो किसे से मांचिस मांगते हैं और तू यह कि मुझे सिगरेट मांग रहा है प्लीज भैया मेरे पास नहीं है तो पैसे दे दो एक खरीद दूगा कि कौन है तू अगर आप मुझे सिग्रेट दिला दोगे तो आज से में आपका दोस्ट बन जाओंगा मुझे किसी दोस्की ज़रूरत नहीं है मुझे तो सिग्रेट चाहिए ना भईया देख मैं पहले ही बहुत टेंशन में हूँ और तू यहां से नहीं किया तो मेरे हाथ से बहुत पिटेगा या कहा आप टेंशन में हो भईया सुनो भईया सिग्रेट पीने से तो सारी टेंशन दूर हो जाती है क्या हुआ बहुत देर हो गई ना मुझे सॉरी ट्राफिक बहुत स्यादा था चलो भईया वो ड्रेस दिखाई ना वो भी अभी तुमने कुछ खाया है या नहीं कमफर्टेबल तो हो ना एक्सक्यूज मी कैनुगेट सम्जूस प्लीज कि यह कलर कैसा लग रहा है मुझ पर हां बहुत अच्छा है तो हम दोनों सेम कलर लेते हैं अब हलो अरे हलो अभी कितनी बार कॉल करना पड़ेगा तुम्हें वो एक छोटी सी मीटिंग में हूं ठीक है मैं बोर हो रही थी तुमसे मिलने के लिए मैं निकल चुकी हूं कहा आना है मेसेज कर दो वो नहीं अभी मिलना जरूरी है क्या जरूरी का क्या मतलब मैं अब तक आधे रास्ते में पहुच चुकी हूं बताओ कहा आना है वो नैशनल पार्क में मिलते हैं मैं तुम्हें आकर पिक करता हूं अच्छ ठीक है बाई अभी I'm done तुम्हारी shopping के लिए चले वो मुझे office एक urgent call आया था मुझे कुछ पेपर समिट करने है तो मुझे थोड़ा time लगेगा अभी सब ठीक है ना हा सब ठीक है बाई हुआ है एसे काम चोड़क का चले गाए वह वैसे एंगेजमेंट shopping किसकी वह एक फरेंड को अ एक फ्रेंड को चानती हो कौन आइ फ्रेंड की नहीं herbal artist कहां है वो हमैं मामा की बैंना शॉपिंग कैसे कर सकते हो और है इसलिए इसलिए गर रहा हूं ठीक है दोनों मिलकर शॉपिंग करते हैं चलो जल्दी चलो तुम भी दो इशोट्स खरी थी लो इसक्यूज मी क्या कर रहा है अभी अभी शिग्रेट से तुमें ग्या मतलब जब किसी को सिग्रेट्स इने का जग्रान आ हो तो से सिग्रेट को समझ में आ गया मैडम है पहले तुम अप्ना हूभर और और खोए अची सी पॉपल श्रट है तो फिर वह दिखाओ पूपल कला की क्यों पूज सब्सक्राइब करें अब तक अब तक बात आगे नहीं बढ़ी है तुझे बीच में क्या ज़रोत है तुझे बस थोड़ा कंफर्म कर रहा है तु यह सब की टेंशन मतले बस पहले मैंचिंग शट दिखा क्या मैचिंग मैचिंग कर रहे हो युनिफॉर्म की तरह आप कॉंट्रास में कुछ दिखाई है अरे ने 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 तुम इतनी चिंता क्यों कर रहे हो वो मामा ने यहीं शट मंगाई है शुप करो उन्हें पता होता तो कब कि शादी हो जाती वैसे वो इंगेजमेंट की शॉप इंगेजमेंट के बारे में बता दिया मच्छर मच्छर मुझे बताने की एक भार भी ज़रूरत नहीं समझी क्या है कि इसने बोला था किसी को ना बता इसलिए नहीं बताया मुझे तो कुछ गडबड लग रही है तुझे तुझे की तलब लग लग रही है ना यहाँ इंगेजमेंट होने पर भी स्वरी बोलते हैं क्या इंगेजमेंट फिक्स हो तो स्वरी बोलना चाहिए ना तुम्हारी इंगेजमेंट फिक्स हुई तुम्हें मुझे नहीं बताया स्वरी बोलो स्वरी एक और बार एक और स्वरी ठीक है मामा अब शोर्स देख से अब यह टावसा मेरे लिह है ना? इंगेजमेंट आपकी है ना ओष्था ना? सुनो कांधा, तुम अन्जान होकर नाटेक करो, मैं जानकर नाटेक करूँगा छीक है क्या? इंगेजमेंट है ना थोड़ी टैंशन हो रही है कांता वो मुझे ओफिस में छोटा सा काम है तो मामा आ गए न तुम मामा के साथ घर चली जा ना मैं तुमसे रात को बात करता हूं ठीक अच्छा तुम रात में अमीरा के घर आ आओगे ना तुमसे कुछ बात करनी है ओके डान ओके बाई बाई लव यू मामा लव यू टू अच्छा बताओ इंगेंज्मेंट में कैसा लगे गई सु हेलो पूचा तुम कहा हूं तुम कहा हूं अभी जानते हो कितनी बार फोन ट्राइ किया तुम्हारा फोन ही नहीं लग रहा था वो मेरा भी काम खत्म हुआ है न शायद यहां सिगनल नहीं है मैं ओफिस से बस निकल ही रहा हूं मैं तुम्हारे ओफिस में हूँ अभी मुझे ऐसी हरकतें बिल्कुल अच्छी नहीं लगती गिल्ड की साथ बात करना जूट पोल कर पकड़े जाना तुम बिल्कुल भी नॉर्मल बीहेव नहीं कर रहे हो कोई तो परिशानी है तुम्हें उसे तो मुझसे छुपा रहे हो बताओ क्या बात है अभी पूज जंद्रकांता वापस आ गई कब तीन दिन हो गए तो इसमें छिपाने वाली कौन सी बात है अभी मतलब समझने आ रहा था कि तुम कैसे रियक्ट करोगी इसमें रियक्ट करने जैसा क्या है अभी अगर वह आ भी गई तो आने दो देखो अभी मुझसे ये सारी बाते चुपा कर फिर ऐसे स्ट्रेस लेकर बाद में इस तरह से गिल्ड फील करने की कोई जरूरत नहीं है तुम्हें चाहे जो भी हो मुझे साफ साफ बताओ कोई भी परिशानी हो हम मिलकर सुलजा सकते हैं इतनी सी बात के लिए इतना स्ट्रेस लेया तुमने इतने दिनों तक पहागल हो तुम्हें कहां है वो अभी एक बर मिलवाओ मुझे मैं भी मिलना चाहती हूं तुम्हारी फर्स्ट कुरश से हाइ तुम्हारी साथैसे पीज़ा ए मेरा नहीं है अग्छली उसे कोई कॉल आया था तो चली गई अगे अग्छली उस जोई आप टो ऑगे इस ट्रुली नाइस अभी तुम्हारी साथैसे मैं नहीं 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 सोचा था कि ऐसा कुछ कहूंगी अभी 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 अभी? कहीं तुम्हारे पेट में पल रहे है इस बच्चे की मा मैं तो नहीं मेरी शादी फिक्स होगी है कांता अगले तो दिन में मेरी एंगेजमेंट है और आज की शॉपिंग सानी मामा के लिए नहीं मेरी लिए थी तुम इस शादी से खुश हो तो मेरे पीछे पागलों की तरह क्यों पड़े थे तुम तुमने कहा मैं तुम्हें पसंद हूँ I love you भी कहा मैं कुछ दिन गायब क्या हो गई तुमने दूसरा ओप्शन ढूड लिया तुम मुझ से रिवेंच ली रहे हो क्या अभी नहीं नहीं ऐसा नहीं है कांता दरसल हुआ यह कि उस दिन एक साल हो गए तो चहरा देखो अपना मुझे तुम्हारी इंगेजमेंट के बारे में पहले से पता था वो तुम्हारा रियाक्शन देखना था तो बस प्रांक किया तो तुम्हें यह मन्जूर है मचे मन्जूर है इंग्शन माभी अब्या द्लित कम्रेशलेशन रनस दड़की का । मैं नाम पाम नाम छ फोटो हे और भो अफोटो वन पनेंट त्ट्ट पाद में देख लूगी अब ही के यू गो अरे अभी क्या हुआ गल थिंक्स तुमें समझ नहीं आएगा जाओ कि अज़ा पुझा एक बर तुमसे मिलना चाहती है बाद में मिलोंगी अभी अज़ा थंडी ही अच्छी होती है यार अचाना कि मेटिंग किसी लिए वैसे आप कहलेंगी वियर रम विस्की या बॉडका लड़कियों वाली पूशताइब तुम्हारी फ्याउंसे है ना पूझा और में दो साल से एक दूसरे से प्यार करते हैं हम दोनों रिलेशन्शिप में हैं तीन साल से इन दोनों में सेफ पकड़ो इसके लिए इस अब क्यों पहले ही वाट्सप पर फोटो खीच कर भेज देती तो पकड़ लेता है मैं कॉन सी हैं मैंने सोचा उंगले पकड़ोगे तो नहीं मारोंगी तो क्या फिर से मारोगी बाबरे समझ गया अभी के जूट का लगता है मैं बली का बखरा बन क्या पूजा के बारे में पहले ही क्यों नहीं बताया जानता हूं वो मैंनर्स नहीं है तुम जो करें वो भी नहीं है अभी सेट शी इस माई फियांसी डेट मेंस वो मेरी होने वाली बीबी है उसने मुझे अश्ती बोला कहने के लिए अरे बसकरो यह मेरा काल है बजाने वाला तबला नहीं है जो बजाए जारी हो तुम देखो कांता मेरी बात सुनो बताओ पूजा कैसी दिखती है ऐरे ने ने वो लड़की तरह नहीं लगती है वो मोटी भी है और मुझे सॉवली है एकदम काली भैस अब हीने है क्यूं बोला मुझे अभी तक समझ गिया समझ जानता हो तुमसे थोड़ी बड़ी है और वह गॉरी भी बाल उसके लंबे है लेकिन तुमारे तरह बार में से हैं ज़ी मैं सही हो या अपूज किया है तो उसे ही रिसाइड करना ना है या मैं करूंगा मुझ्छे लगता है ऒरहेटी रिसाइड हो गया है इसलिए इंगेजमेंट कर लिया है अभी इंगेजमेंट हुई है ना चाधी तो नहीं हुई अभी भी तुम्हार पास एक मोका है अब तुम्हें क्या करना है यह तुम्हों सोच लो इन दोनों में से कोई अई पकड़ो दुमारा उंगली क्यों पकड़ो मैं उंगलियों से मुझे नफरत है फिर मारोगी यह हम दोनों में से कौन बेटर है हम दोनों में से तुम ही बेटर हो यह आई नियू इट यह पूजा है और यह मैं हूँ अभी के लिए मैं ही सही हूँ बाई यह वाली पकड़ता तब ही वह मुझे मारती है हिए हु 4 चंद्र कांता पूजा चंद्र कांता चंर कंता है हाए हाए steppen कॉया कि में हुझे कौल में चंद्र कंता अरि इतना फॉर्मल होनी कि क्या है अगर मैं लड्का होती तिह तुम्हें पागलनों की तऱ घूरती मुझे तुम्हें अथरेस बहूत पसंदा巴 थांक यू अभी से कैसे मुलाकात हुई गर पर रिष्टा देख रहे थे वैसे ही एक दिन अभी की फोटो मेरे सामना आई तुरंध हां कर दिया फोटो नहीं आती तो आने तक का इंतिजार करती इतने दिन वेट तो कर रहे थी मतलब जब मैंने इसे स्कूल में देखा था तब से प्यार गरती हूं इस माइ फर्स्ट क्रश एंड माइ ओनली क्रश मतलब हम दोनों एक की स्कूल में पढ़ते थे बहुत खोशी हुई देट यू आ बैग कभी-कभी मुझे लगता था शादी के वक्त तुम भी आ रहोगी तो कितना अच्छा होगा अभी के लाइफ में तुम भी तो बहुत इंपॉर्टन्ट हो अब अब देट यू आ हिर एंड तुम्हारी ड्रेसिंग स्टाल देखने के बाद मैं तुम्हें एक रिस्पॉंसिबलिटी दे रही हूँ अभी के साथ जाकर एंगेजमेंट रोइंग हरेदने में मदद कर दो तुम्हारी पसंद अच्छी होगी मैं जानती हूँ मेरी अहा यह रिंग ऐसी है यह तु अची है ना यह यह इस है तुम दुनों कमिटिड हो रिंग पहनने का मतलब यह नहीं कि कमिटिड है लेकिन उस कमिटमेंट को याद दिलाने के लिए यह रिमाइंडर से है रिमाइंडेस के लिए ये रिंग नहीं खरीदनी जाहिए थोड़ी से साबन से फिसल जाती है इससे तो एक दूसरे का नाम टाइटू कर वा लो के तुम्हारी शादी में ऐसे करेंगे लेकिन हमारे लिए रिंग काफी है तुम वह सब चोड़ो मुझे यह बताओ यह अची है यह कैसी है यह अची है यह यह अची है यह यह लड़कियों के हाथ में और ही एच्छा लगेगा एक बार मैडम पर ट्राइ करके देखिये यह तुम्हारे लिए सही नहीं है क्यों सही नहीं है यह देखो यह अची है, पैकर देजिए यह ले पहना दे रहाए आगो ठीका है मा कांता का है कांता अरे भापर लगता है वो ले गई कांता इसने ऐसा क्यों किया आखर यह चाहते क्या है पुझा रिलाक्स, आल टॉक टूर, रिलाक्स फ्लीज ना समझे भला कोई रिंच चुपाता है क्या तू सच में यहां पर रुखना चाहती है अगर यहां पर रुखना चाहती है अगर मैं यहां नहीं रुखो तो क्या एंगेजमेंट रुख जाएगी हाँ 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 हम विद्ध दून रही है ए रूप कान्त आ नहीं मत पी रुख जा यह मुझे दे नहीं कांता मत पी कांता रुख जा मेरी बात सुन कांता बस कर रुख जा कांता प्लीज मना कर रही हो ना रुख जा अब बस पी कर प्लीज कांता मस्ती से जीले हसके तु पीले टेंशन फिकर साइट से जान दे मैं हूँ फुल्टाइट क्या रॉंग और राइट छाया नशा कुछु कर जान दे मस्ती से जीले हसके तु पीले टेंशन फिकर साइट से जान दे इनोसेंट है ये छोरे सारे करते हैं नोटी ये इशारे दिल फेक है ये आशिकों आरे लगते हैं ये इश्क के मारे इनसे ज्यादा डेंशार मैं हूँ थोड़ी सी याज मेंटल मैं हूरे बिन्दास जीलो ये लाइफ बिन्दास जीलो ये यार बिन्दास जीलो ये लाइफ बिन्दास जीलो ये अरे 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 दंहें सिधनी कर दो है बस्तुर्दा ऒपने प मु के व कर वाल ना चून जेवर कली मैं हूँ बिन्दा से होके मैं तो जोबू पैरी क्यूट बेबी मैं तो हूँ मुझे डले डल नारे तू कल की फिकर मैं ना करूँ दुनिया की परवाह मैं ना करूँ अपनी मरजी से मैं जीऊँ आज का हर पल मैं तो जीऊँ तुछे जदा डेंचर मैं हूँ मुझे पंगा ना लेरा रे तू विल्दस जीलो ये लाइफ विल्दस जीलो ये यार सिर किया लाइफ विल्दस जीलो ये अरे डे डे अस्ती से जीले उसके तू पिले harbor Tention-Pickles-Sikes से जान दे मैं Himo full-taik. Čरॉं Ар्राЙ origins जाया, नशा, कुछ कर जान दे इनोसेंट है ये छोरे सारे, करते हैं नोटी ये इशारे, दिल फेक है ये आशिकों वारे, लगते हैं ये इश्क के मारे, इन से ज़्यादा डेंचर मैं हूँ थोड़ी सी याज मंटल में हूँ रहे बिन्दास जीलो ये लाइफ, बिन्दास जीलो ये यार, बिन्दास जीलो ये लाइफ, बिन्दास जीलो ये लाइफ, बिन्दास जीलो ये अरे, अरे, अरे अभी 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 तुम्हारा नाम अभी है ये सब क्या लगा रखाया है ये सब क्या लगा रखाया है अभी चिलाओ मत अभी अरे उसकी इंगेजमेंट होगा मामा उसे हाई अभी माजे ये नशे में लगते हैं संभल कर बात करना बीगर आयो तुम ये क्या चल रहा है कांता दुख है अभी दुख है इसी को दर्द कहते हैं शायद तुमने बहुत जादा प्लिए चुप रहो देखने दो इस सूट में तुम जेम्स गॉन जेम्स बॉन कि तरह दिख रहे हैं कांता ये चुप रहने क्लिए कहाना हो गई ना ये तुम्हारी इंगेजमेंट कांता अब मुझे बाव नहीं दो गए ना तुम यूल बिजी विर लाइफ यार पूजा अभी तुम्हें याद है जब हम पहली बार मिले थे मेरे घर के सामने ब्लू श कॉफी शॉप में ब्लाक होडी ब्लाक कैब छुप कर घूम रहे थे सो क्यूट उस दिन तुम्हारी आखो का रंग अब्जर्व किया था ब्राउन अब पता नहीं अभी तुम्हारे साथ स्पेंड किया हर मिनिट मुझे डीटेल में याद है तुमने जो कपड़े पहने थे हम जिन सडकों पर घूमे थे कॉफी शॉप उसन वेदर कैसा था शूज वॉच पर्फ्यूम एवरीधिंग और देखो खुद को ऐसे एक्ट कर रहे हो कि हमारे बीच कुछ है ही नहीं हद यह मैं भी तुम्हें इस तरह देखकर तुम्हारी तरह एक्ट करना चाहती थी बट कुछ एक या दो महीने लगे होंगे ना यहां फिर कुछ दिन 334 डेज चाहो तो कैलकुलेट करके घंटे मिनट सेकंड सब कुछ बता दूंगा तुम्हें जैसे तुम्हें हमारे बीच हुआ हर एक डीटेल याद है ठीक वैसे ही मुझे भी जब तुम्हें छोड़के चले गई थी उसके बाद के नरक का हर एक मिनट हर एक सेकंड याद एकांता समझने आया था कि क्या करूं उस दिन प्ले एरिया में I thought we had a moment नेक्स दे चली गई तुम मैंने सोचा आज आओगी कल आओगी पागलों की तरह इंतसार कर रहा था दिन में तुम आओगी उसकी उम्मीद और रात में तुम ना आई उसका दुख ऐसे ही दिन भी तेक गए जैसे फिल्मों में दिखाते है ना दारू पीना सिगरेट पीना वैसी कई चीज़े भी की थी मैंने पता नहीं लेकिन हाँ जब मैं खुद को हर्ट कर रहा था अजीब सा सुकून मिल रहा था मुझे मम्मी पापा को देखना चाहिए था दुखी मैं था लेकिन नर्क उन्हों ने देखा एक अंता और कुछ दिन मेरा इंतिजार कर सकते थे ना अभी अगर मुझे थोड़ा भी भरोसा होता कि तुम लौट कर आओगी तो जिंद की भर तुमारा इंतिजार करता क्या तुमने कोई भरोसा दिलाया वेट करने के लिए जानते भी हो मैं क्यों गई थी वैसे भी अब ये सब बाते हम क्यों कर रहे हैं मैं इस बात को एकसेप्ट नहीं कर पा रही हूं कि तुम अब मेरे नहीं रहोगे कांता कांता कहकर अब मेरे इर्द गिर्द नहीं घूमोगे मुझे देखते बग तुम्हारी आँखों में स्पाक नहीं होगा क्या मैंने तुम्हें खो दिया भी मैंने तुम्हें खो दिया अगर पूजा तुम्हारी लाइफ में नहीं आती तो मैं ही तुम्हारी लाइफ में रहती न अभी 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 जल्दी उठो मुझे भूक लग रही है चलो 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 प्लीज चलो कि अभी आइम सो सौरी कल रात को नशे में पता नहीं मैं क्या क्या बग गई देखो उन बातों पर ध्यान मत देना अभी ये टिकेट्स ले लो ये तुम दोनों की ट्रिप के लिए हैं तुम ये लोगे तो मुझे लगे का तुमने मुझे मुझे माफ कर दिया इसे इंगेजम आपक्रत्urning अभी जाए। अभी मत आपक्या तुम अबू अपय ए ञ nemए भी, मैं अभी ये और ये 3 00510 फूज शेक्व पूछे ए पूछे से अभी का तुम आँस से पूछ एमढूआ। पूछो अभी अभी तुम्ही एक बात बताती हूँ एक ही भार मताऊंगी तुम्हार हमारे बीच यो टॉपिक नहीं आना चाहिए नो अभी आम नौट कमफोर्टेबल विध अबट वो तुम्हारे लींपोर्टन्ट है इसले मेरे ले भी बहुत जरूरी है अभी मैं अभी आती हूँ क्या हुआ तुम्ही लगा तुम्हारे बर्थटे के लिए आए हूँ तुम दोनों यहां अकेले होगे यह सोचकर यहां चली आई मतलब ऐसे हॉलिडेज में कुछ भी हो सकता है ना हरे वो सब कुछ प्लान ने मेरा वो मतलब नहीं था मतलब जखड़े हो सकते हैं डिफ्रेंसिस आ सकते हैं अलग हो सकते हैं करीना कपूर शाहिद कपूर सेफ अली खान अब भगवान क्या कहते हो क्या हुआ क्या हुआ कोई परस्नल बात हो रही है क्या अब परस्नल तुम लोग हॉलिड़ी पर आई हो ना मैं वेडिंग फोटोग्राफर की तरहा आई किन क्लिक सम पिक्चूर फोर यू गाई झाल क्याई श्क्रीट जिए श्क्रीटे वह अभी श्क्रीटे वह के अभी क्या इव श्क्रीटे जो भी स्प्राइस थांक्स फ्र शॉप्राइस प्रहुर्ण था कर दो अब जा रहे लोग्छा आप इस अब दो नुफ़त आख आख अब ग्राइस मखी थी उसमें ठीक है दूसरे फोग से खिला देता हूँ अरे अभी मक्ही बोल में थी बोल में फोग पर नहीं अब देट सोके मैं वाश करके आती हूँ ठीक है मैं भी आता हूँ हम हो सके ना तेरे हुए तुम किसी और के एक तरफा इश्क में दिल तो तूटना ही था हमेशा तुम रहे मुझ में हम ना थे पर तुझ में दर्द है कितना दिल में कैसे हम करें ये बया जी ना सकेंगे हम तो एक पल तेरे बिना दिल जुड़ ना सकेगा फिर कभी ऐसे टूटा सपने सारे टूटे तुम जो हम से छूटे खुझ से ही हम तो रूठे कैसे तुझे भूले पल वो कैसे भूले कैसे हम आसूपी सबक्षाएएएएएथfront सबक्राएएएएएएएएएश सुझ वोगया कि यहां के लिए क्या कर रही हो चलो ना एक गेम खिलते हैं अभी बैठो ओकी तुम्हें गेम के रोल्स बताती हूँ यह शौट ग्लासिस एक एक करके हम सब के सामने होगे यह एमटी बॉटल जिस पर रुकेगी उन्हें शौट लेकर टूथ या डेर चूज करना होगा इस गेम में वोट का ज़रूरी है क्या टूथ और डेर दोनों के लिए यह चाहिए वैसे भी हम हॉलिडे पर तो हैं कमान गाइस थोड़े मजे करते हैं ना ओके तूथ और डेर अपने बारे में दो बाते बताओ जो कोई नहीं जानता एक जब स्ट्रेस बढ़ जाता है तब मैं स्मोक करता हूं और दूसरा बगल में जो भी सो रहा हो उससे मैं चिपक के सोता हूं मैं यह दोनों जानती हूं सिब तुम्हें पता है ट्रॉथ मेरी साथ तुम्हारी फेवरिट मेमरी कौनसी है प्ले एरिया वाली वो मेरी फेवरिट मेमरी है तुम्हारी फेवर्स्ट किस तुम्हारी फेवर्स्ट किस तुम्हारे साथ मैं पूछूंगी ट्रॉथ तुम दोनों के बीच का कोई सीक्रेट जो और कोई नहीं जानता एक नहीं पूजा तुम्हें दो बताती हूं लौटने के बाद मैंने अभी को दो बार प्रपोस किया था मैं यहां तुम दोनों का ब्रेक अप कराने आएं को यह अभी भी जानता है नता कि तुम्हारी च्रांस्पेह्एर र Salvador प्रॉलेश्जेंशिप पश्व मह कभी अभी नहीं बताया है, यह त्रिप भी मैंने ही प्लाक्या संदो मेरे पूजा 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 करेंक फेल है या पूजा पूजा थीक से एक्सुइन करने के लिए कुछ भी नहीं अभी मुझे बहुत बुरा लग रहा है तुमने मुझे फिर से धोका दिया अभी शिट पूजा वैसे वो क्या करने आई है ये जानते हुए भी तुमने ये सब कुछ हो नहीं दिया अभी नहीं पूजा आखिर तुम क्या सोच रहे थे अभी तुम्हें आप्शन रखना था क्या च कुछ बात मत करो इस वक्त में कुछ भी सुनो और समझना नहीं चाहती हूँ अभी प्लीज यहां से चले जाओ हुजा बढमेग में झायँ छाट उढमेगग प्लीज वहां से बत现 कर अभी वहां साव कर दोसुन व्या जाओ decepi प्लीज़ वहास समझना पहास साव बाया बाया बोस काली के पीडिन तब पूजा, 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 यह सब क्या है, कहां जा रहे हो तुम? यहां तमाशा करने की कोई जरूरत नहीं अभी, अगर यहां रोंगी तो तुम पर चिलाऊंगी, रोना रहा है मुझे, डर लग रहा है कि कहीं तुम से नफरत ना करने लगू, इसलिए जा रही हूँ, मैं और बर्दाश नहीं कर सकती अभी, पूजा, मैं जानता हूँ, मैंने बहुत गलत किया है, पर जाने से पहले मुझे एक्स्पेंड करने का एक मौका तो, एक मौका, पूजा, हमारे बारे में बताने ही गया था मैं उस दिन, यह कमिटमेंट्स रिलेशन्शिप से डर लगता वापस लॉट कर आकर अभी I love you कहा, उस वक मुझे पागलों की तरह हवा में कूटते वे हग करके रोना चाहिए था, और तुम्हें पता है कितना बुरा रियक्ट किया मैंने, मुझे भी समझ में नहीं आया कि क्यूँ, then I realized, I have a true feeling for you, उसके करीब हुआ हूँ इस खुशी स सताने लगा मुझे, तो बताओ ना उसे अभी कि मुझे और तुम्हें छोड़कर चली जाए यहां से, वो पुरी तरह से टूट जाएगी, मैंनो उसकी मां से वादा किया था, वो मेरे लिए बहुत जरूरी है, I can't hurt her, उसे थोड़ा वक दो, यह एक phase है, वो यह सब समझ ज अगर नहीं सबजबाई तो, मेरा भी यही डर है, मैं भी एक लड़की ही हूँ अभी, इस इन सिक्यॉरिटी के साथ मैं नहीं जी सकती, वो लड़की कुछ भी करे तो मुसे कुछ नहीं कहते, मतलब you are confused, इसलिए मैं यहां से जा रही हूँ, इन हाला तो मैं हमारा शादी कर कर रही हूँ, मुझे छोड़कर जाओगे, या उसे छोड़कर आओगे, फैसला कर लो प्यार का प्यार से मिलने सिला, किस से करे हम गिला, जी यूँगा कैसे मैं तेरे बिना, तेरे बिना मैं कुछ ना, ये दूरियां, ये फासले, कैसे बता मिटाएं, इस दिल पे गुजरी है जो, कैसे हम बताएं खो देंगे, खो देंगे तुमें स्तारा, हमने ये सोचा न था हो देंगे, खो देंगे तुमें स्तारा, हमने ये सोचा न था अभी, अभी क्या हुआ, पापा, मैं अपनी शादी को लेकर कोई डिसिजन नो तो आपको मनजूर होगा ना, क्या हुआ बेटा, कोई प्रॉब्लम है क्या, अभी सब कुछ नहीं बता सकता, आप सिफ हा या ना में जबाब दीचिए, तेरी खोशी में ही मेरी खोशी है बे तेरी शादी है, तेरी जिन्दगी का सबसे एहम फैसला जो तुझे ही करना है, इसमें मेरा फैसला नहीं बेटा, फैसला तो तुझे ही करना होगा, और तेरा हर फैसला मुझे मनजूर है, बस फैसला लेने से पहले दिल से एक बार सोच ले, एक बार फैसला ले लिया, तो पीछे मत अटना क्योंकि यह तेरी जिन्दगी का फैसला है अभी अभी क्या कर रहे हो बेटो बोलो क्या बताओ प्लान क्या है पूजा चली गई जैसा तुम चाती ठीक वैसा ही हुआ है ब्रेकप भी हो गया अब जस्ट यू एंड मी बोलो अब तुम चुप क्यों मैं तुमसे कुछ एक्सपेट कर रहा हूँ एक्चुली शादी कर लेते हैं तुम और मैं शादी कर लेते हैं कर लेते हैं लेकिन मुझे एक स्टीबल फैमिली चाहिए बच्चे चाहिए कमिट्मेंट चाहिए हमेशा मेरे साथ ही रहना पड़ेगा चिपक्कर रह सकती हो ना शादी क्या है मैं जानती हूं अभी किसी भी दिन किसी भी पल तुम्हें छोड़कर नहीं जाओंगी ओक्या ठीक है तो रधाओ अभी प्लान क्या है यही अभी दिन कर लेते हैं किसी भी रिजिस्टरर और आफिस्मिर और मापांर किस लिए हम दोनों को मंजूर है ना उसे बाद में मिल लेंगे हम रहनाण कि बात कर रहें कांता तुम्हारी फैमिली नहीं यहीं लेकिन मेरी नहीं अभी, तुमने बिल्कुल सच और सही कहा मेरे पेरिंस नहीं है ना, इसलिए मैंने वैसा नहीं सोचा आंटी अंकल से मैं बात कर लोगी पहले हम लोग यहां से निकलते हैं, चलो खो देंगे, खो देंगे तुमें इस ताला, हमने यह सोचा रथा खो देंगे, खो देंगे तुमें इस ताला, हमने यह सोचा रथा पूजा को भी फोन करके आने को कह दो ओ शायद अंदर ही है तुम यहीं वेट करो मैं अंदर जाकर बात करके आती हूं तुम चिंता मत करो अभी तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी हाई पूजा हाई आंटी अक्छली बहुत बाते करने आई थी पर यहां खड़े होने के बाद थोड़ी नर्वस हो गई हूँ मैं बस एक मिनिट का ही टाइम लोंगी पूजा ज़र एक मिनिट तुम मेरी बात सुनोगी तुमसे कुछ परस्नली पूछना है क्या तुम मेरे लिए अभी कुछ होड़ दोगी बस मजाग कर रही थी तुम्हें छेड़ने के लिए तुम्हें कुछ बताऊंगी एक ही बार बताऊंगी बताने के बाद तुम भाव मत खाना अभी को मैं बहुत पसंद करती हूँ पूजा और जान बूज कर तुम दोनों के बीच आई थी अभी को मैं बहुत पसंद करती हूँ पूजा उतना जितना मेरी मॉम से प्यार करती हूँ उससे भी ज्यादा जब भी अभी मेरे साथ होता था मैं एक प्रिंसस जैसा फील करती थी मुझे लगा वो फीलिंग मुझे सारी जिंदगी चाहिए पर सच बताओ मुझे में एक बगवास सा कमिट्मेंट फोबिया है और उस दिन भी मैं बहुत डर गई थी और अभी की लाइफ से भाग गई और उस दिन भी मुझे लगा था मैं उस सिच्वेशन से भागी थी लेकिन अभी की लाइफ से भाग गई ऐसा नहीं लगा और अभी अब मेरी लाइफ में नहीं होगा ये एकसेप्ट करने के लिए मुझे बहुत टाइम लगा मुझे बिल्कुल यकी नहीं हो रहा था समझ नहीं आ रहा था क्या करूँ किस से कहूँ हर प्यार का एक वक्त होता है पूजा ये वक्त मेरा नहीं है इसका मतलब ये नहीं कि ये प्यार नहीं है अब चाहता तो मुझे कब का छोड़ चुका होता पूजा लिकेन ऐसा नहीं किया यह वेरी क्लिर अबाउट यू यह लेट मी गो थू दिस फेज मैं इतने दिनों से हारा हुआ खेल खेल रही थी पूजा पर अब और नहीं इतनी परफेक्ट इतनी ब्यूरिफुल दिमाग से भी और दिल से भी अभी को तुम चाहिए और तुम्हें अभी चाहिए बीच में टांग अडाने वाली मैं कौन होती हूँ मैं जा कर उसे भीजते हूँ अभी की आखों में अगर तुम्हारी वजह से एक भी आसु आया तो मैं उसके साथ रहूँगी भूलना मत मुवीज के अलावा मुझे नहीं लगा था ऐसा टालोग रियल लाइफ में मालनी के पॉच्रिंडी मिलेगी क्या तो मेरा एक फेवर करोगी पूजा इसे पढ़े बिन अभी के अंदर आने के बाद उसे दे दोगी थांक्स आयाव रियलाइज्ड साम्थिंग प्यार का मतलब हमेशा साथ रहना नहीं होता जरूरत पढ़ने पर छोड़ कर जाना भी प्यार है दनाय रिलाइज्ड आयाव ट्रूफ फिलिंग पो यू उसके करीब हुआ हूं इस खुशी से जादा तुमसे दूर नहों जाओ मुझे इस बात का डर सताने लगा पुजा तो उसे बताओ अभी मुझे तुम्हें हम दोनों को छोड़ कर चली जाए क्या हो गया है तुम्हें? लुक आट यू चहरा लाल हो गया है इतनी टेंशन क्यों ले रहे हो अभी? डोन वारी मैंने तुम्हारे लिए सब ठीक कर दिया है बेटी की शादी है ना? पहले तो सब सीरियस हो गय थे लेकिन बात में समझ गय है तुम्हारे इंतिजार कर रहे हैं अंदर जो अभी भूल गई पूजा पूजा वो एक्चली मैं तुम्हें एक बाद बताऊंगी बस एक ही बार बताऊंगी बताने के बाद भाव मत खाना अलव यू अभी ये लटर उसने देने के लिखा अभी हुू ुम्हें हु。 हुू handlar हु。 हु। कि खुदेंगे खुदेंगे तुमें इस तारा हमने ये सोचा रथा हो देंगे हो देंगे तुमें इस तरह हमने ये सोचा न था अभी मैं जानती हूँ तुम्हें क्या चाहिए मैं तुम्हारे लिए सब ठीक कर दोंगे पूजा इसी होनी चाहिए ये कहने के वी पॉफ़ेक्ट एंग्जाम्पल इतने दिन तुम्हें परिशान करने के लिए Tut No यह तुम्हारी लिए शॉकिंग हो सकता है बड़ाइ डूंट हाव मच टाइम अभी इसलिए तुम्हारी साथ जितना हो सके उतना टाइम स्पेंड करने का मन किया और कर लिया नाव आ किन गो पीस्फुली यह सिफ तुम्हें बता रही हूं अभी अब मुझे ठूनते हुए मत यह हं इसा है यह दूर यह कि राणा गई अभी मेंत यह दोुक्त हुए नेरे एसा क्यों बोली मुझे ढूनते हुए ना आ जाए इसलिए मेरे लॉटने का इंतजार ना करे इसलिए तुम्हारा सर तीरी इतनी हिम्मद तुने ऐसे बोला मुंबई के पास में एक शहर है एक मारूंगी ना आवाज वहां तक जाएगी तीदी हाई अभी तुम कब आए अपने क्लाइमेक्स को जब डीटियल में एक्स्पेंड कर रही थी तभी आया तुझे पता चल गया तेरी तो कैंसर है तुझे अभी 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 बागती का रुप प्लीज उसमझ नहीं आया क्या लिखू वह अच्छली जूट बोलके मेरे दिल को दुखाती है कि कांता मैं बहुर नहीं भाग सकता हुआ अब तेरे यह इमोशनल डालोक्स मेरे सामने बिल्कुल भी चलने वाले नहीं है वहां मेरी शादी हो रही है चल अब अगर मैं जाओंगी तो पूजा को क्या लगेगा पूजा को जैसे माँ पापा सनी मामा से कोई प्रावल्म नहीं है तुम्हारे साथ भी नहीं होगी वह मेरी फैमिली है तुम भी रहोगी ठीक है अच्छा है ना थैंक्यू अच्छा है अच्छा है अच्छा है अच्छा है अच्छा है घर में सदाई आनंद हो दूआ है ये तेरी खुश तुम रहो घर में सदाई आनंद हो हाथों में तेरी जिसका हाथ हो हर पल वो तेरी सदा साथ हो मेरे ना रहने के बाद कोई उसका ऐसा हो की वो इंतजार करें तूआ है ये तेरी खुश तुम रहो घर में सदाई आनंद हो पले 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 जन्धर कांता चंद्री कांता चंद्रे कांथा चंद्रे कांथा